कुत्तों ने मां के सामने बच्चे का पेट फाड़ दिया, आंतें बाहर आ गई, जिसके बाद उस मासूम की दर्दनाक मौत हो गई। जी हाँ, ये मामला सामने आया फिर से नोएडा से, नोएडा की सोसाइटी लोटस ब्लूवर्ड सोसाइटी से। और सबसे बड़ी बात, उसी सोसाइटी के गार्डन में वो बच्चा था जहाँ से माँ जब उन कुत्तों को देखती है कि किस तरह से उसके बच्चों, बच्चे को जो है नोच रहे हैं। वो बच्चा महज एक साल का बताया जा रहा है, एक साल के आसपास का बताया जा रहा है, जिसके बाद माँ दौड़ती है। माँ का नाम सपना है, बच्चे का नाम अरविंद बताया जा रहा है, जो वहीं के सेक्टर 110 में रह रहे थे अपने पति के साथ। सबसे बड़ी बात, उस बच्चे की मौत हो गई है। जी हाँ, आपको बता दें कि एक जो बताया जा रहा है कि तीन कुत्तों द्वारा जो है बच्चे के ऊपर, मासूम बच्चे के ऊपर हमला कर दिया जाता है सोसाइटी के गार्डन में। सोसाइटी का नाम लोटस ब्लूवर्ड सोसाइटी नोएडा में बताया जा रहा है और उसमें बच्चे की मौत हो गई है। हालांकि बताया जा रहा है जब ये हमला हुआ उसके बाद जो आसपास के लोग हैं, जो सोसाइटी के लोग हैं, उन्होंने जो बच्चे को है अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसका ऑपरेशन भी किया गया, लेकिन बच्चे को बचाया नहीं जा सका। अब आपको बता दें कि लगातार ऐसे मामले सामने आ रहे हैं। अभी भी जो है किस तरह से लखनऊ से मामला सामने आया था कि एक मालकिन के ऊपर उन्हीं के पिटबुल कुत्ते ने हमला कर दिया, जिसमें उस मालकिन की भी इसी तरह से दर्दनाक मौत हो गई थी। अब एक मासूम ने अपनी जान गंवा दी और इसी बीच में बहुत से ऐसे मामले जो है वो सामने आए, चाहे वो जो है लिफ्ट के अंदर डॉग बाइट हो, चाहे वो पार्क के अंदर डॉग बाइट हो। और एक इसी तरह से जो गाजियाबाद से मामला सामने आया था, जहां 10 साल के मासूम बच्चे के ऊपर एक कुत्ते ने हमला कर दिया था, जिसमें बच्चे को 150 टांके आए थे। और इसी तरह से एक स्कूली बच्चे को जो लिफ्ट में जा रहा था, वहां पर एक जो है महिला अपने कुत्ते को लेकर जा रही थी, पालतू कुत्ते को, उसने लिफ्ट के अंदर ही उस मासूम बच्चे पर हमला कर दिया था। यानी कि जो डॉग बाइट के मामले हैं वो लगातार सामने आ रहे हैं। इसी के चलते जब नोएडा में इस मासूम बच्चे, जिसका नाम अरविंद बताया जा रहा है, जो महज एक साल का आसपास का जो है वो बताया जा रहा है, बताया जा रहा है कि उसकी माँ जो है उसे पार्क लेकर पहुंची थी गार्डन में, जिसके बाद जो है उसके ऊपर तीन कुत्तों ने हमला कर दिया। और वो हमला इतना खतरनाक रहा कि बच्चे के, बच्चे का जो पेट है उसे कुत्तों द्वारा फाड़ दिया गया, आंतें बाहर आ गई। हालांकि ऑपरेशन के बाद भी जो है उस एक साल के मासूम को बचाया नहीं जा सका। और उसके बाद जो वहाँ पर होता है, जो सभी लोग हैं, आसपास के लोग हैं, उन्होंने हंगामा किया। हालांकि इसमें जो डॉग लवर्स हैं उन्हें काफ़ी विरोध का सामना भी करना पड़ा है, क्योंकि जो वहाँ के आम जन हैं उनका कहना है कि जो लोग हैं, जो डॉग लवर्स हैं, वो यहाँ पर कुत्तों को खाना खिलाते हैं, जिससे कुत्ते जो हैं वो आदमखोर हो गए हैं और लगातार इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं। आपको बता दें कि इसी तरह एक जोमैटो डिलीवरी बॉय पर भी हमला किया गया था, उसके प्राइवेट पार्ट को एक कुत्ते ने काट लिया था, जिसके बाद वो कई दिनों तक अस्पताल में भर्ती रहा था। ये मामला मुंबई के आसपास से सामने आया था और इसी तरह से मामले जो है वो सामने आ रहे हैं। नोएडा का ही मामला पहले भी सामने आया था, गाजियाबाद का सामने आया, लखनऊ का सामने आया, कानपुर का मामला सामने आया। अब एक बच्चे ने अपनी जो है वो जान गंवा दी है। तो कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल ज़रूर खड़ा हो रहा है, क्योंकि कहा जा रहा है कि जो इस सोसाइटी के डॉग है उनको स्टरलाइज करवाने के बाद फिर से उसी सोसाइटी में छोड़ा गया, जहां पर लोगों का कहना है कि इससे जो है उनकी समस्या का समाधान नहीं हुआ। हालांकि डॉग जो है अभी भी जो है कुत्ते काटने के मामले जो है वो सामने आ रहे हैं। इस पर लोग, लोगों ने जमकर हंगामा किया, क्योंकि महज एक साल के आसपास के बच्चे अरविंद ने अपनी जान गंवा दी, तीन कुत्तों द्वारा उसे नोचा गया। तो सबसे बड़ी बात है कि आखिर जो है ऐसे क्या कुछ कानून बनने चाहिए, क्योंकि जो अ, क-, अ, मामला ये सामने आया था कि भाई, अ, जो लोग हैं उनके द्वारा लगातार विरोध किया गया, जब जो है, अ, डॉग बैन किया गया, पिटबुल बैन किया गया, कुत्ते पालने पर बैन किया जाता है, तो लोगों का विरोध भी सामने आता है। हालांकि वहीं, अ, दूसरी तरफ लोगों का कहना है कि जो इस तरह के मामले हैं उनको जो है नहीं ऐसा करना चाहिए। जो डॉग लवर्स हैं उनका कहना है कि जो है वो लोग कुत्ते को इसी तरह से फीड करेंगे, इसी तरह से खिलाएंगे, तो ये कहीं ना कहीं एक बड़ी समस्या है कि आखिर इस, अ, समस्या का समाधान कैसे निकाला जाए, क्योंकि अपने आप में अगर बात की जाए तो डॉग बाइट के मामले भी सामने आ रहे हैं और कई बार जो कुत्तों के साथ बर्बरता सामने आती है वो भी सामने आ रही है कि एक इंसान द्वारा कुत्ते को बुरी तरह से पीटा गया। तो इस पर आपका क्या कुछ कहना है वो ज़रूर बताएं, क्योंकि एक समस्या अपने आप में बहुत बड़ी और बड़ी गंभीर समस्या है कि आखिर इस समस्या से कैसे बचा जाए, जो, अ, बच्चे हैं उनको कैसे सुरक्षित रखा जाए, क्योंकि जो नोएडा की सोसाइटी के लोग हैं उनका कहना है कि बच्चे इतने ज़्यादा डरे सहमे हैं कि वो अब नीचे अकेले तक नहीं जा रहे हैं, वो जा नहीं रहे, अपने घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, क्योंकि कुत्तों का खौफ वहाँ पर हो गया है। तो सबसे ज़रूरी मैं ये जानना चाहूँगी कि आप लोग इस पर कमेंट कर बताएं कि आखिर इस तरह की समस्या का क्या समाधान होना चाहिए, क्योंकि लगातार ऐसे दो बड़े मामले सामने आए हैं। एक तो मालकिन जिसको अपने ही पिटबुल द्वारा काट लिया जाता है और वो अपनी जान गंवा देती हैं, और दूसरी तरफ एक महज एक साल का मासूम बच्चा जिसको काट लिया गया, तीन कुत्तों द्वारा नोचा गया और वो भी अपनी जान गंवा देता है। तो फिर इस मामले में क्या कुछ जो है, अ, ध्यान देने की ज़रूरत है, क्या कुछ प्रशासन को करने की ज़रूरत है, क्योंकि लगातार कुत्ते काटने के मामले भी सामने आ रहे हैं, जो डॉग बाइट्स के मामले हैं वो सामने, हालांकि लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। वहीं दूसरी तरफ ऐसे लोग भी हैं जो डॉग लवर्स हैं और उनका साफ तौर पर ये कहना होता है कि कुत्तों के ऊपर किसी भी तरह की पाबंदी नहीं होनी चाहिए, इसी तरह से जो है कुत्तों को घूमने के लिए आज़ाद रखना चाहिए और उनको जो वो खाना है वो भी वो देंगे। लेकिन जब इस तरह से, अ, गलियों में जो कुत्ते हैं वो अगर बच्चों पर अटैक करना शुरू कर दें तो इस मामले में आप समझ सकते हैं कि कितनी गंभीर ये समस्या जो अब पैदा हो रही है और लगातार ये मामले सामने आ रहे हैं। आप अपनी राय इस पर ज़रूर दें क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण रखती है और लगातार जो मामले आ रहे हैं उस पर आपका क्या कुछ कहना है। अपील यही करूंगी कि इस वीडियो को आप, अ, शेयर भी जरूर करें और इस तरह की वीडियो लेकर लगातार आपके साथ हमेशा जुड़ती रहूंगी। मैं आरती राणा।